जब पहली बार मैंने export किया था ना तो मुझे लगता था यार पता नहीं, जब एक बार आपने export कर दिया ना तो आपको लगेगा मैं आपकी कंट्री में business शुरू करना चाहता हूँ, that country, उस कंट्री में अपने दोस्त या अपने रिलेटिव्स को कॉन्टैक्ट। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज जिस विषय पर हम बात करने वाले हैं वो आपके व्यापार को नया आकार और नया प्रारूप देगा। आज हम बात करेंगे how to find out international buyers. बहुत सारे लोग विदेश व्यापार करना चाहते हैं, उन्होंने अपनी कंपनी भी फॉर्म कर ली, import export लाइसेंस भी ले लिया, जो भी फॉर्मेलिटीज़ होती हैं वो सारी कर ली हैं। और अगर आपने नहीं की है ना तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, पिछला वीडियो देख लीजिए जिसमें बताया गया है कि import export से रिलेटेड क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन एंड क्या प्रोसेस एंड सिस्टम है। बात करेंगे international buyer कैसे ढूंढें। आप सारे सिस्टम को पहले फॉलो कर चुके हैं, अब आपको चाहिए केवल buyer और आप export करने के लिए रेडी हैं। तो सबसे पहला काम क्या करना है, सिलेक्ट अ कंट्री। सबसे पहले आपको वो देश का सिलेक्शन करना है कि किस देश में किस प्रोडक्ट को आप export करना चाहते हैं, क्योंकि देखिए हर देश की टेरिटरी में ना अलग अलग तरह के प्रोडक्ट की डिमांड है और आपको ये देखना है कि आपका प्रोडक्ट कौन से देश में सबसे ज़्यादा खरीदा जाता है। तो सबसे पहले आपको Search क्या करना है, सिलेक्ट your country कि आप किस देश में export करना चाहते हैं। जब आप ये सिलेक्ट कर लें कि कहाँ आप export करना चाहते हैं तो इंपॉर्टेंट बात होती है search the online direct website of a company. जिस तरह की कंपनीज का के लिए आप मटेरियल बनाते हैं या प्रोडक्ट आप बनाते हैं उस तरह की कंपनी हर कंट्री में है। तो आपको क्या करना है, आपको गूगल पर Search करना है उस कंट्री में उस तरह के प्रोडक्ट को बेचने या खरीदने वाली कंपनी या उस तरह की इंडस्ट्री। जैसे मैं बात करता हूँ, हम मॉड्यूलर किचन का export करते हैं, तो अगर हमें जिस भी देश की जिस भी कंट्री में हमें export करना है तो वहाँ की कंट्री की वेबसाइट को हम Search करते हैं। जैसे हम modular kitchen showrooms in Dubai, तो हमने वहाँ Search किया कौन कौन से शोरूम है वहाँ पर, तो वहाँ पर उनसे Search करने का तो हमारे पास एक पूरी लिस्ट आई थी। तो सबसे पहला काम क्या करना है, कंट्री सेलेक्ट करनी है और उसके बाद आपको गूगल के थ्रू डायरेक्ट वेबसाइट Search करनी है उस कंट्री में कौन कौन सी कंपनी उस तरह के प्रोडक्ट या सर्विस में डील करती है। उसके बाद गेट डेटा। एक तो ये तरीका है कि भाई आपने कंपनीज को डायरेक्ट गूगल के थ्रू Search कर लिया, उनकी एक एक करके वेबसाइट को देखा, मतलब इसमें समय बहुत लगता है। क्यों? क्योंकि आप एक एक कंपनी की वेबसाइट को Search करते हैं, फिर उसकी वेबसाइट पर जाने के बाद सारा स्टडी करते हैं, फिर समझ पाते हैं कि क्या ये मेरा प्रोडक्ट लेगा या नहीं। दूसरा तरीका क्या है, गेट डेटा। डेटा कहाँ से मिलेगा? कार्गो कंपनीज, वो सारी कंपनीज जो मटेरियल का शिपमेंट करती हैं, उनके पास डेटा होता है बायर्स का भी और सेलर्स का भी, तो आप डेटा उनसे ले सकते हैं। अब आपको लगेगा वो आपको डेटा देंगे कैसे? एक्चुअली डेटा बाय किया जाता है। बहुत सारी एजेंसीज हैं जो कार्गो कंपनी से अटैच्ड होती हैं और वहाँ से वो डेटा आपको आसानी से सेल कर देती हैं। दूसरा, Export Import ऑर्गेनाइजेशन की या तो मेंबरशिप ले लें या आप Export Import ऑर्गेनाइजेशन की डायरेक्टरी को खरीद लें। ज़्यादातर क्या होता है, वो डायरेक्टरी अपने मेंबर्स को ही देते हैं। तो आपको करना क्या है, आप उनकी मेंबरशिप लें, बहुत नॉमिनल फ़ी होती है, 10,000, 15,000, 20,000, हर एक ऑर्गेनाइजेशन की अलग होती है। और उसके बाद में उनसे वहाँ की डायरेक्टरी ले लें। आप डायरेक्टरी लेंगे तो आपके पास वहाँ का डेटा आ जाएगा। ये तरीका है। दूसरा, become a member of chamber of commerce, chamber of industry. आज पूरे विश्व में जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी business या इंडस्ट्री से जुड़ी हुई हैं। चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, चैम्बर ऑफ इंडस्ट्री है, चैम्बर ऑफ import export है। अब बहुत सारी लोकल लेवल पर भी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं business ओनर्स की, तो आप उस कंट्री की चैम्बर ऑफ कॉमर्स की मेंबरशिप ले सकते हैं या वहाँ से डायरेक्टरी के लिए अपना प्रपोजल भेज सकते हैं। बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन डायरेक्टरी सेल करती हैं, तो आप डायरेक्टरी बाय कर सकते हैं। EPCI, export promotion council of India, Bharat सरकार ने काउंसिल बनाई हुई है जिस काउंसिल के पास पूरे इंपोर्टर और एक्सपोर्टर का डेटा होता है। आप export promotion council of India की जब मेंबरशिप लेंगे तो वहाँ आसानी से आपको डायरेक्टरी मिल जाएगी। उसके बाद इंडिया मार्ट है, ट्रेड इंडिया है, एक्सपोर्टर इंडिया है, अलीबाबा है, इनकी मेंबरशिप भी आप ले सकते हैं या फ्री में इन साइट्स पर डेटा Search कर सकते हैं और उस डेटा को आप पूरा एक एक्सेल फाइल बनाकर अपनी सेल्स टीम को या मार्केटिंग टीम को वहाँ बिठा सकते हैं कि आप यहाँ पर रेगुलर प्रपोजल भेजो, इनसे डिस्कस करो। उसके बाद नेक्स्ट क्या ऑप्शन है, वो क्या है, contact your friends and relative in that country. उस कंट्री में अपने दोस्त या अपने रिलेटिव्स को कांटेक्ट करो, उनसे कहो कि मुझे आपसे एक लोकल सपोर्ट चाहिए, मैं आपकी कंट्री में business शुरू करना चाहता हूँ, तो इस तरह के प्रोडक्ट कौन कौन खरीदते हैं, कौन कौन सी मार्केट है, कहाँ कहाँ buyer हैं, कौन कौन सी कंपनीज हैं, आप उनसे कांटेक्ट करके मुझे सिर्फ एक बार उनसे कनेक्ट करवा दो, ठीक है ना। आज बहुत सारे लोग ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस में होते हैं जो ग्लोबल लेवल पर हैं, जैसे BNI, business network India, तो वहाँ पर वो ऑर्गेनाइजेशन business नेटवर्क international, वो क्या काम करते हैं, पूरे वर्ल्ड वाइड business ओनर्स के ग्रुप चलाते हैं। तो आप BNI के थ्रू या चैम्बर ऑफ कॉमर्स के थ्रू या इस तरह के ऑर्गेनाइजेशंस के थ्रू आसानी से अपने डेटा को इकट्ठा कर सकते हैं। फ्रेंड्स एंड रिलेटिव से भी ले सकते हैं, ये भी एक तरीका हो सकता है। उसके बाद क्या करना है, जब आपके पास डेटा इकट्ठा हो जाए ना, देखिए कहते हैं ना कि आपके मन में प्रश्न होगा यार तो विदेश व्यापार की बात कर रहे हैं और जैसे बता रहे हैं ऐसा संभव नहीं है। अरे आप रिटेल कैसे करते हैं, आप अपनी कंट्री में business कैसे करते हैं, उसके लिए भी आप इन्हीं फार्मूलाज का इस्तेमाल करते हैं। बस आपके मन में एक ऑब्स्टेकल है कि मैं विदेश व्यापार कर रहा हूँ। जैसे आपको अपनी सिटी से दूसरी सिटी में माल भेजना है, वैसे ही आपको अपनी कंट्री से दूसरी कंट्री में माल भेजना है। उसके बाद आप उनको रेगुलर कॉल करें, मेल करें, व्हाट्सएप करें, क्या कंपनी का प्रोफाइल है, प्रोडक्ट वीडियो है, कैटलॉग है, आप रेगुलर उनको भेजते रहें। आप अपने लोकल buyer को भी तो ऐसे ही भेजते हैं, कभी कैटलॉग भेजा, नया प्रोडक्ट अपडेट भेजा, नया PDF file भेज दिया, नया कोई शोरूम बना उसका डिस्प्ले का वीडियो भेज दिया, या आपका कोई अपकमिंग प्रोडक्ट है या प्रोडक्ट में नया इनोवेशन है, ये जानकारी आप लगातार भेजते रहते हैं। ऐसे ही ये जानकारी आपको international ट्रेड में भेजनी है, डेटा आपके पास ऑलरेडी कलेक्ट हो चुका है। उसके बाद सेंड देम सैंपल। कई बार क्या होगा, बहुत सारे लोग आपको कॉल करेंगे कि अपना सैंपल भेजें। अब आप देख लीजिए कि वो सैंपल की कॉस्ट आपको क्या आती है। आप फ्री सैंपल भी भेज सकते हैं या आप पेड सैंपल भी भेज सकते हैं अगर संभव आपके पास है तो।
कई जगह पर सैंपल से काम हो जाता है, कई जगह हम सैंपल नहीं भी भेजते हैं। कई बार प्रोडक्ट वैल्यू बहुत बड़ी होती है तो सैंपल वैल्यू भी बहुत बड़ी होती है, तो आप पेड सैंपल के लिए भी उनसे बात कर सकते हैं। ये एक तरीका है। और उसके बाद आस्क फॉर ऑर्डर। आपने जब किसी को सैंपल भेजा, प्राइस लिस्ट भेजी, डिटेलिंग भेज दी, तो उनसे ऑर्डर की बात करें, उनकी रिक्वायरमेंट को समझें, उनकी पेमेंट टर्म्स एंड कंडीशंस को समझें। देखो दोस्तों क्या होता है, विदेश व्यापार में ना पैसा डूबने की बहुत अधिक संभावना होती है, केवल और केवल जब जब आपको सही जानकारी नहीं होती। तो कैसे हम ऑर्डर लें और ऑर्डर लेने पर एडवांस लें और मटेरियल डिस्पैच करने से पहले पेमेंट लें, इन चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है। तो आप क्या करें, पेमेंट टर्म्स को समझें और अपनी कंडीशन पर काम करें। Most of the time India में successful business owner 50% order and 50% before dispatch या ऑन शिपमेंट, कि मैं यहाँ शिपमेंट भेजूंगा तभी मैं आपसे पैसे ले लूँगा, डॉक्यूमेंट्स आपको तभी दूंगा जब आप मुझे पेमेंट करेंगे, वरना वो शिपमेंट आपके पास पहुँचने वाला नहीं है। गेट एडवांस, उनसे एडवांस के बारे में बात करें, अपना बैंक डिटेल भेजें, पेमेंट रेमिटेंस लें उनसे और उसके बाद मटेरियल डिस्पैच करें। export कर रहे हैं तो आप ICD inland container depot, आपके आसपास का जो भी इनलैंड कंटेनर डिपो है वहाँ से कांटेक्ट करें। CHA के थ्रू, कस्टम हाउस एजेंट के थ्रू आप CHA से बातचीत करें, ICD के सारे डॉक्यूमेंट तैयार करें और अपना मटेरियल डिस्पैच करें। और एक बात बताता हूँ, जब एक बार आपने export कर दिया ना तो आपको लगेगा ये तो देश व्यापार से भी ज़्यादा आसान है। अपने ही शहर में रहते हुए दूसरे शहर में माल भेजने में जितने rule and regulation terms and condition लगती हैं, वैसी rule and regulation terms and condition international trade में होती है। और एक देश की कंडीशन दूसरे देश का अलग होती है, हर जगह हमारा ट्रेड एग्रीमेंट अलग तरह का होता है, तो उन रूल्स को फॉलो करना होता है। और फॉलो करने के लिए कौन है, CHA है, कस्टम हाउस एजेंट आपको बताएगा, वो आपका मटेरियल ICD तक पहुंचाएगा। ICD का काम क्या है, वो मटेरियल आपका उस कंट्री में पहुंचाएगा जहां पर आप माल भेजना चाहते हैं। जब पहली बार मैंने export किया था ना तो मुझे लगता था यार पता नहीं कितना बड़ा मुश्किल काम होगा, लेकिन मैं रियलिटी आपको बता रहा हूँ, डोमेस्टिक ट्रेड से ज़्यादा आसान है international ट्रेड, बशर्ते आप ग्राहक ढूंढना जानते हो और सही तरीके से मटेरियल डिस्पैच करने के तरीके को जानते हो। फाइन। हमारी कंपनी मेटास ओवरसीज लिमिटेड, हम लोग स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन बनाते हैं। दोस्तों मैंने आपसे कहा था कि मैं अपनी लाइफ में केवल उन्हीं विषयों पर ट्रेनिंग देता हूं जिनका प्रैक्टिकल अपनी कंपनी में इंप्लीमेंट करता हूं। ये वो सारे स्टेप्स हैं जो मैं मेरी कंपनी में इंप्लीमेंट करता हूं। सबसे पहले हम बायर्स ढूंढते हैं सब जगह से, डेटा कलेक्ट करते हैं, उनको रेगुलर अपडेट भेजते हैं, showroom video, product video, catalogue, company information भेजते रहते हैं। फिर उनकी रिक्वायरमेंट को समझते हैं, उनकी अगर कोई ज़रूरत होती है तो वो तुरंत हमें कॉन्टैक्ट करते हैं, हम उसके हिसाब से उनको प्राइस लिस्ट या कॉस्टिंग देते हैं। कॉस्टिंग देने के साथ अगर वो सैंपल मांगते हैं तो पेड सैंपल देते हैं। पेड सैंपल के बाद वो अगर प्रोडक्ट लेने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो हमें ऑर्डर प्लेस करते हैं। हम 50% on order and 50% before dispatch लेते हैं और आसानी से हम export आज बहुत सारी कंट्रीज़ में कर रहे हैं। import export की business में मैंने बताया है कि कौन कौन सी कंट्रीज़ है जहाँ पर मेटास ओवरसीज़ लिमिटेड जो स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन की मैन्युफैक्चरिंग करती है, export करती है। इसके अलावा हम लोग dealer, franchisee, associate partner, FLB, BRP partnership के जरिए भी वर्ल्ड वाइड business कर रहे हैं। आज हमारे बहुत सारे business पार्टनर्स हैं, कोई दुबई में बैठा है, कोई जर्मनी में है, कोई उज़्बेकिस्तान में है, कोई श्रीलंका में है, भूटान में है, नेपाल में है, बांग्लादेश में है। तो सभी जगह हमारा नेटवर्क बना हुआ है। अगर आप भी मेटास लाइफस्टाइल के साथ जुड़कर एक बहुत अच्छा business करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ फ्रेंचाइजी पार्टनर बन सकते हैं, डीलर बन सकते हैं। इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए इस नंबर पर आप कॉल करें। दोस्तों, मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक रियल बिजनेसमैन तैयार हो सके, और रियल बिजनेसमैन का मतलब है उनके पास रियल business होना चाहिए। इसीलिए अपने business टाइम से मैं एक्स्ट्रा टाइम निकालकर आपके लिए वीडियोस बनाता हूं ताकि आप भी चीज़ों को सीखें और समझें। हिंदुस्तान जैसे देश में बहुत सारे ऐसे स्पीकर्स हैं जो प्रैक्टिकली किसी इंडस्ट्री को रन कर रहे हैं या business चला रहे हैं। तो ये बड़े सौभाग्य की बात है कि हम इन चीज़ों को समझ रहे हैं और प्रैक्टिकल हम इन चीज़ों का कर रहे हैं। आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।